जय श्री कृष्णा दोस्तों, मैं मीतू अपने channel be perfect with MEETU SHUBHAAYU में आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। सो, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ और ईश्वर से आप सबकी खुशहाली की कामना करती हूँ। सो, दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ बहुत ही वैल्यूएबल, क्या कह सकते हैं आप, इंफॉर्मेशन कह लीजिए या वैल्यूएबल TIPS मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, जो हर लड़की के लिए बहुत ज़रूरी होता है, स्पेशली उनके लिए जिनकी शादी अभी होने वाली है या उनकी फैमिली में किसी की शादी होने वाली है। तो शादी के टाइम पे क्या होता है, हम शॉपिंग तो खूब सारी कर लेते हैं, लेकिन मेन हमें नर्वसनेस कहाँ होती है, जब दुल्हन, होने वाली दुल्हन जब अपना PERSONAL जो कपड़ों का बैग है या एसेसरीज का बैग है या कुछ और सामान है, जो अपना PERSONAL सामान जब वो PACK करती है तो उस समय दिमाग में ये चीज़ें चल रही होती हैं, कुछ गड़बड़ ना हो जाए, कुछ रह ना जाए। तो हम कितना ही चाहे शॉपिंग कर लें, कितनी भी ध्यान से हम कर लें, कई बार क्या होता है कुछ चीज़ें हमारी रह जाती हैं। और दूसरी बात है, जब हम शादियों के एकदम दूसरे घर जाते हैं तो हेजिटेशन होती है अपनी PERSONAL चीज़ें पहले दूसरे दिन ही हम किसी से मंगवाएं या किसी से बोले ये मेरे पास नहीं है, मुझे चाहिए। तो कोशिश ऐसे करिए, भले आप एक्स्ट्रा सामान कितना भी ले जाइए उसकी कोई गिनती नहीं, लेकिन जो आपका अपना PERSONAL सामान है वो किस तरह से PACK करना है और उसमें क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए वो मैं आज आपके साथ इस वीडियो में शेयर करने जा रही हूँ। हाँ दोस्तों, जिनकी शादी होने वाली है, wish you all a very very happy married life. आप हमेशा खुश रहिए, मस्त रहिए और बिंदास रहिए। तो आइए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो नंबर वन टिप है दोस्तों इसमें कि जब हम साड़ी हो या सूट्स हो उनकी हम पैकिंग करते हैं तो उन्हें कोशिश करिए आप इकट्ठा PACK मत करिए। एक एक साड़ी के साथ उसका ब्लाउज, पेटीकोट और मैचिंग का हैंकी, ये चारों चीज रख के आप अलग-अलग सेट बना के रखिए। तो अलग-अलग पाउचेज आते हैं साड़ी पैकिंग के, उसमें रखिए, या फिर अलग-अलग पॉलिथीन में जैसे पैकिंग वगैरह होती है ट्रांसपेरेंट पॉलिथीन में रखिए। ट्रांसपेरेंट पॉलिथीन में रखने से आपको ये फायदा होगा कि जब आपको पहननी होगी तो आपको सब कुछ खोल के देखना नहीं पड़ेगा कि किसमें कौन सी है। ट्रांसपेरेंट बैग में से या पॉलिथीन में से आपको पता लग जाएगा इसमें कौन सी साड़ी और आपको कौन सी साड़ी वियर करनी है। और चारों चीज आपको एक साथ रखनी है। कई बार क्या होता है दो साड़ी के ब्लाउज आपस में मिलते जुलते होते हैं और स्टार्टिंग में थोड़ी नर्वसनेस भी होती है, जल्दी रेडी भी होना होता है, तो कोई चीज हमारी इधर उधर ना हो, मैचिंग ना मिलानी पड़े, सारा सामान ना फैलाना पड़े, सिंपली आप एक वो पाउच निकालिए, उसमें आपकी चारों चीजें होंगी और आराम, आप आराम से निकाल सकते हैं और उसको आप आराम से जब भी चाहे वियर कर सकते हैं, आपको कुछ ढूंढना नहीं पड़ेगा। नेक्स्ट टिप है दोस्तों, ब्लाउज और पेटीकोट, इन दो चीजों की फिटिंग हमेशा, या सूट्स आप स्टिच करवा रहे हैं या ऑल्टर करवाए हैं, स्टिचिंग से रिलेटेड जितना भी चीज है उसकी आप फिटिंग जरूर चेक कर लें। कई बार क्या होता है हम लोग लास्ट मोमेंट पे करते हैं ये सब काम, या टेलर देर से देता है तो हम सोचते हैं एक पहन के देख लिया, अरे ठीक होगी रख लो। नहीं, इंडिविजुअल आप हर ब्लाउज की, सूट की, पेटीकोट की फिटिंग चेक करिए, बिकॉज क्या होता है हर फैब्रिक में अपनी ही एक फिटिंग आती है। कुछ फैब्रिक स्ट्रेचेबल होते हैं तो वो थोड़े टाइट भी होते हैं तो एडजस्ट हो जाते हैं। कुछ फैब्रिक होते हैं हमारे बहुत ज़्यादा ना लाइक फैलने वाले होते हैं, अगर वो ज़रा से भी ढीले होंगे तो हमारी ब्लाउज, सूट, किसी भी चीज़ की लुक है वो बिल्कुल ख़राब हो जाएगी। तो आपको इसका बात का ध्यान रखना है। जब भी अपने ब्लाउज वगैरह सिलवाएं उनको पैकिंग करने से पहले उनकी फिटिंग का बिल्कुल ध्यान रखें और एक एक ब्लाउज को इंडिविजुअल पहन के उसकी फिटिंग को चेक कर लें। नंबर तीसरे से आपको बताया कि मैंने पेटीकोट, पेटीकोट क्या होता है, कई बार हम मैचिंग मिलाते हैं, शॉप पे जाते हैं भैया इस साड़ी का पेटीकोट दे दो, इस साड़ी का पेटीकोट दे दो। हमने पेटीकोट लिए और देखा है ठीक है पेटीकोट का कलर मैच हो गया और उसको हमने पैकिंग में रख लिया अपनी अटैची में या बैग में जिसमें भी। नहीं, पेटीकोट भी क्या होता है, चाहे आप कितनी भी फिटिंग के लो, लेकिन कई बार क्या होता है पेटीकोट हमारे वेस्ट से और लेंथ से, स्पेशली लेंथ से, वेस्ट तो चलो फिर भी आप, मैं कहती हूँ चलो नहीं है टाइम है नहीं है तो आप चुन्नटे डाल के उसको नाड़ा डाल के जब चुन्नटे डालोगे तो एडजस्ट हो जाएगा, लेकिन लेंथ, लेंथ अगर पेटीकोट की लंबी होती है बहुत ज्यादा तो वो इतनी ज्यादा बद्धी लगती है, आप उसके ऊपर कितनी भी महंगी से महंगी कितनी भी अच्छी तरीके से साड़ी पहन लो, लेकिन जो साड़ी का लुक है वो बिल्कुल खराब हो जाएगा, क्योंकि हम जब नीचे से वो पेटीकोट हमारा दिखेगा एक्स्ट्रा तो आप जस्ट इमेजिन करो कि वो कितना बुरा लगेगा। तो उस समय हमारे पास कोई ऑप्शन भी नहीं होगा। तो बेटर है कि पहले ही हम पेटीकोट को नाप के उसकी लेंथ है, चाहे तो आप घर में भी बखिया करके कच्चा करके उसको शॉर्ट कर सकते हैं, कटवाइए मत, क्योंकि कुछ पेटीकोट के फैब्रिक ऐसे होते हैं जो धुलने के बाद श्रिंक हो जाते हैं, तो कटवाइए मत, नीचे से एक्स्ट्रा फोल्ड करवा के सिलाई कर लीजिए या खुद घर में उसमें आप बखिया टाका या सिलाई मशीन से आप सिलाई लगा लीजिए। इस बात का आपको ध्यान रखना है। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात, पेटीकोटों के साथ कई बार क्या होता है कि जैसे कि मैंने बताया हम ऐसे ही रख लेते हैं, फिटिंग के साथ साथ आपको नाड़ा भी चेक करना है कि उसमें नाड़ा है कि नहीं है। कई रेडीमेड पेटीकोट्स में नाड़े आते हैं और अगर आप स्टिच भी कर रहे हैं घर पे या आपने स्टिचिंग करवाई है अलग से अपने साइज की, तो उसमें नाड़े आप हाथ की हाथ डाल लें, बिकॉज कई बार क्या होता है कि हम भूल जाते हैं, बस फिटिंग वगैरह चेक करी और रख लिया, नहीं, नाड़ा होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जिसे हम डोरी भी कह सकते हैं, मैं हिंदी में बोल रही हूँ नाड़ा, वो होना बहुत ज़रूरी है, बिकॉज उतना टाइम नहीं होता है कि हम बाद में निकालें और उसको पहने और फिर डालें और फिर उसको साड़ी को हम रैप करें। नहीं, चारों चीज़ें आपको एक जगह रखनी है और चारों चीज़ें बिल्कुल एकदम फिट होनी चाहिए कि बस आप निकालो और फटाफट आप जल्दी जल्दी रेडी हो जाओ, कुछ आपको ढूंढना ना पड़े, कुछ आपकी फिटिंग खराब ना हो और कोई भी चीज़ आपकी इनकम्प्लीट ना हो। हाँ, ये दो चीज़ें दोस्तों अपने बैग में आप जरूर रखिए, छोटी सी सिजर और सुई धागा, बिकॉज स्टार्टिंग में मैंने बताया ना फिटिंग वगैरह हमने चेक कर ली, लेकिन कई बार तो जल्दबाजी में कोई हुक टूट गया, कोई छोटी मोटी हमारी फिटिंग रह गई या कुछ हमें ऐसा करना पड़ रहा है अचानक, तो वहां पर हमारे पास सुई धागा होना चाहिए जिससे कि फटाफट उसको हम ठीक करके जल्दी से रेडी हो जाएं और अपनी मनपसंद चीज को सेम डे जिस दिन हमने प्लान करा होता है उस दिन हम पहन सकें। और एक सीजर, सीजर आपको पता है बहुत ही काम आती है, कोई भी एक्स्ट्रा चीज काटनी हो, कभी कोई नाड़ा वगैरह छोटा करना हो, बड़ा करना हो, कोई थ्रेड वगैरह रह जाते हैं कई बार स्टिचिंग में, उनकी कटिंग करनी हो, कुछ भी करनी हो, तो एक छोटी सिजर और सुई धागा आपके जो आपका बैग है उसमें होना ही चाहिए। अब बात करते हैं दोस्तों टॉयलेटरी की। हम सारा सामान तो PACK कर लेते हैं, लेकिन हम टॉयलेटरी भूल जाते हैं। नहीं, क्योंकि सबकी अपनी अपनी टॉयलेटरी का मतलब अपने अपने ब्रांड्स का सब यूज करते हैं। सारी टॉयलेटरी के प्रोडक्ट्स स्पेशली जो फेस वॉश हुए, क्रीम फेस वॉश हुए, हमारे शैम्पू हुए, टूथपेस्ट हुआ, ये हमें टूथपेस्ट हुआ, ये हमें हर मतलब ब्रांड का सूट नहीं करता है। तो ये आप भले उसकी छोटी एक एक पैकिंग लेके जाएं, लेकिन अपने बैग में आप अपने एक टॉयलेटरी का छोटा सा अलग बैग बना के, जिसमें आपका शैम्पू हो, आपका ऑयल हो जो आपको सूट करता है, आपका फेस वॉश हो, टूथब्रश, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसे हम अक्सर भूल जाते हैं। फिर नेक्स्ट डे जब हमें ससुराल में ब्रश करना होता है, फिर हम कहते हैं टूथब्रश भूल गए, कोई मंगा दो, तो सोचो आप कितना ऑड लगता है। तो ये छोटी छोटी चीज़ें आपके इसमें ज़रूर होनी चाहिए कि आप जाते बस अपना यूज़ कर लो और फटाफट रेडी हो जाओ। आपको ये ना कहना पड़े कि मुझे शैम्पू सूट नहीं करता है या मुझे ये सोप सूट नहीं करता है, मुझे ये मंगवा दीजिए। आप खुद इमेजिन करके देखिए कितना अजीब लगता है। और सारी चीज़ें जब हमारे पास होंगी तो हमारा कॉन्फिडेंस लेवल भी ज़्यादा होगा, हम नर्वस भी नहीं होंगे और जल्दी से हम रेडी भी हो जाएंगे। नेक्स्ट, हम स्लीपर्स की कलेक्शन जब बनाते हैं उसमें हम high heels, block heels, fancy platform, flat वाली पार्टी वियर, मतलब हर तरह की जो हमारी पसंद की होती है वो हम इकट्ठी कर लेते हैं। लेकिन हम एक स्लीपर भूल जाते हैं, बाथरूम स्लीपर्स। वो बहुत ज़रूरी है। हमारे साइज़ की बाथरूम स्लीपर्स, हमारी जो आप कह लीजिए बैग होता है हमारा जो एस इसका फुटवेयर्स का, उसमें हमारी बाथरूम स्लीपर्स होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Because आप नॉर्मल जो आपकी फैंसी स्लीपर्स होती हैं उनको कैरी करके आप बाथरूम में नहीं जा सकते हो। तो इसलिए हम कई बार कहते हैं सारी कलेक्शन कर लेते हैं, हम बाथरूम स्लीपर्स भूल जाते हैं। तो बाथरूम स्लीपर्स आपकी जो फुटवेयर्स की कलेक्शन है उसमें ज़रूर होनी चाहिए। आप एक के बदले दो जोड़ी रख लो चलेगा, लेकिन एक जोड़ी तो होना ही चाहिए। अब नेक्स्ट आता है दोस्तों, हम बड़े बड़े बाथिंग टाल्स, फैंसी टाल्स, ये टाल वो टॉवल ये टॉवल तो हम रख लेते हैं, लेकिन कई बार क्या होता है हम छोटे छोटे जो टॉवल होते हैं जिनका रोल ज्यादा होता है, जो दिन भर में ज्यादा यूज होते हैं, बार बार आप हैंड वॉश कर रहे हो उसके लिए, या सुबह शाम आपको फेस वॉश करना है अपना, उसको आपको सुखाने के लिए, छोटा मोटा आप अपना रूम क्लीनिंग कर रहे हो उसकी डस्टिंग के लिए कई बार चाहिए होता है, या अपना छोटा मोटा कोई आप काम कर रहे हो इस तरह से, तो छोटे टॉवल, इतने साइज के टॉवल आते हैं, उसका कम से कम आपके पास छह या बारह टॉवल्स का कलेक्शन होना ही चाहिए बड़े टॉवल्स के साथ, यानी कि बाथिंग टॉवल्स के साथ आपके पास छोटे जो हमारे जो हम ट्रैवलिंग वगैरह में भी हमारे ये बहुत काम आते हैं, ये टॉवल्स आपके पास होने ही चाहिए, क्योंकि हम कई बार बड़े बड़े फैंसी वैंसी ले लेते हैं, छोटे हम भूल जाते हैं, तो ये टॉवल जरूर आपके बैग में होने चाहिए। नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज दोस्तों, हम बड़े बड़े अटैचियां, बड़े बड़े बैग तो हम ले लेते हैं, उसमें सोचते हैं हम हमारा सारा सामान आ जाएगा, छोटे बैगों का क्या करना है। नहीं, छोटे बैग ज्यादा काम आते हैं, बड़े बैगों को हर जगह कैरी करना, हर जगह स्टोर करना इतना इजी नहीं होता है। बड़े अटैची बैग, मेरी शादी के जो बड़े बैग अटैची वगैरह हैं वो सब ऐसी रखी हुई हैं, ट्रैवलिंग वगैरह में या इधर उधर से मैंने कभी उसको यूज नहीं करा, because इतनी ज्यादा बल्कि हो जाती हैं, हैवी हो जाती हैं कि वे यूज नहीं हो पाती हैं। अगर आप बड़ी ले रहे हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन बड़ी आप अटैची या बैग के साथ छोटे अटैची बैग जरूर लें, because आप जैसे तो ना, आप ट्रैवलिंग पे जा रहे हैं, घूमने जा रहे हैं बाद में, या मायके जैसे हम रहने आते हैं, या आप एक दो दिन के लिए कहीं जा रहे हैं तो उस समय हमारी छोटी अटैचियाँ हैं हमारे, या छोटे बैग्स हैं, वो बहुत काम आते हैं, उससे हम लेना, ले जाना भूल जाते हैं, आप बड़ी अटैची हो गया पैकिंग किसमें करें? तो परेशान होने से अच्छा है हम अपना एक या दो छोटा बैग या अटैची ज़रूर अपने सामान में, अपने जो कलेक्शन है हमारी PERSONAL वाली, उसमें इसको ज़रूर इंक्लूड करें। नेक्स्ट, प्रेस। प्रेस होनी बहुत ज़रूरी है। ऐसी मतलब मेरी सोच है, मेरी आदत बहुत गंदी है, मेरा कपड़ा कितना भी प्रेस हो, अगर वो टंगा हुआ है, हैंग हुआ है, then it's okay. अगर वो फोल्ड हो गया, भले ही वो साड़ी है, वो गाउन है, सूट है, कुछ भी है, तो उसमें क्या आपने देखा सलवटे लाइनिंग लाइनिंग सी आ जाती है, तो वो मुझे कम अच्छी लगती है। मेरा मानना है कि जब कपड़ा पहने हम, चाहे वो सस्ता हो चाहे महंगा हो, पूरा एकदम आयरन होना चाहिए, एक भी उसमें सलवटें नहीं होनी चाहिए। इसलिए आप छोटा सा स्टीम आयरन, छोटा भी आता है, मीडियम साइज भी आता है, जिसमें आप कंफर्टेबल हो, आयरन अपने PERSONAL सामान में जरूर इंक्लूड करिए और कोशिश करिए कि आप जो भी ड्रेस वियर कर रहे हैं उसको एक दिन पहले रात को ही आयरन करके रख लें, जिससे कि अगले दिन आपको उसमें सलवटें भी नहीं मिलेंगी। और आप एक बात फील करना, हमेशा नोटिस करना कि जब हम आयरन करे हुए कपड़े पहनते हैं ना, तो हमारे के अंदर एक कॉन्फिडेंस लेवल होता है ना, जो फील आती है अपने आप ही बड़ी अच्छी पॉजिटिविटी फील आती है, बड़ा अच्छा खुद को फील होता है कि देखो मैंने कितने अच्छे से वियर करा है या मैंने जो कपड़े पहने हो वो इसमें एक भी सलवट नहीं है। आप कभी नोट करना है इस बात को। और हम मुझसे हुए कपड़े पहनते हैं उसमें सलवटें होती हैं तो वो अच्छी नहीं लगती हैं, तो दोनों में फर्क है, कभी आप फील करना, तो इसलिए आयरन जरूर अपने सामान में आप इंक्लूड करें। तो जो भी आप अटैची बैग ले रहे हैं या तो उसमें ऑटोमेटिक लॉक होना चाहिए, वरना जो हमारे छोटे छोटे लॉक आते हैं अलग से हम लगा देते हैं, वो हमारे पास एक या दो बहुत ज़रूरी है, होना चाहिए। जिससे क्या है, हमारी कुछ PERSONAL चीज़ें होती हैं वो हम ऐसे नहीं छोड़ सकते ओपनली, तो उस चीज़ में आप उसको PACK करके लॉक लगा देते तो वो चीज़ हमारी सेफ हो जाती है। या कुछ हमारी वैल्यूएबल चीज़ें होती हैं, ज्वेलरी वगैरह हुई, लाइक थोड़ा बहुत कैश हो, स्टार्टिंग में तो ये सब रहता ही है, तो उसको सेफ रखने के लिए हमारे पास एक छोटा या तो लॉक वाला कोई बैग या अटैची होनी चाहिए। छोटे छोटे लॉक आते हैं अलग से जो बैग में भी लग जाते हैं और अटैची में भी लग जाते हैं, वो लॉक अपने साथ जरूर कैरी करिए, एक या दो, नहीं तो कम से कम एक तो आपको कैरी करना ही करना है। नेक्स्ट इज दोस्तों हैंगर्स। हम साड़ियाँ ड्रेसेस तो बहुत हेवी भी ले लेते हैं, लेकिन हम हैंगर्स नहीं लेते हैं। अलमीरा वगैरह है या नहीं है लेना वो अलग बात है, लेकिन अलमीरा अगर हमने ले भी ली है, अगर हमारे पास हैंगर्स नहीं है तो हम उसमें अपने जो कपड़े हैं वो कैसे हम हैंग करेंगे, हैंगर्स हम भूल जाते हैं। तो हैंगर्स हमारे सामान में ज़रूर ज़रूर होने चाहिए अपने कपड़ों को हैंग करने के लिए। और कपड़ों अलमारी भी अभी मान लीजिए अभी नहीं आई है या वैसे नॉर्मल फर्नीचर रूम में बना हुआ है, लेकिन कई बार क्या होता है जब हम कपड़े आयरन वगैरह करते हैं तो उनको हम ऐसे नहीं छोड़ सकते, उनके लिए भी हमें हैंगर चाहिए होता है। तो उनको भी प्रॉपरली स्टोर करने के लिए, रेडी करने के लिए हैंगर्स हमारे पास जरूर जरूर हमारे PERSONAL बैग में होने चाहिए। दोस्तों बात आती है बेडशीट की। हम सोचते हैं कि बेड गया है तो बेडशीट तो मिल ही जाएगी, नहीं, आपके PERSONAL सामान में जितनी ज़रूरी आपके PERSONAL कपड़े हैं, उसमें आपकी जो बेडशीट है बेड की, चाहे वो आपका डबल बेड है चाहे सिंगल बेड है, उसकी आपके पास तीन से चार पेयर होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Because starting में पॉसिबल नहीं होता है। स्टार्टिंग में थोड़ा सा क्रेज भी होता है कि हम हर डे हर दिन नई नई बेडशीट बिछाएं, या ज़्यादा आना जाना होता है रूम में तो गंदी जल्दी हो जाती है, तो लगता है चेंज करके बिछाएं। और कई बार ये पॉसिबल नहीं होता कि हम जाकर दूसरे जाके बेडशीट दो ही ले जाएं, हम आज ये बिछा ली, ये धोके डाल देते कल ये, कई बार ये पॉसिबल नहीं हो पाता है। या कई बार मौसम इस तरह का शादी के टाइम पे नहीं होता है कि जो हमने कपड़े धोए हैं वो सूख जाएं। तो इसलिए कम से कम चार बेडशीट आप विद पिलो ज़रूर अपने PERSONAL बैग में कैरी करें, जिससे आप चेंज कर करके बिछा सकते हैं और जिससे कि आपको किसी से ये नहीं कहना पड़ेगा कि मेरे पास बेड तो है लेकिन बेडशीट नहीं है। नेक्स्ट, मौसम के अकॉर्डिंग अगर सर्दी का मौसम है तो कंबल, क्विल्ट, ब्लैंकेट ब्लैंकेट क्विल्ट जिसमें भी आप कंफर्टेबल हो वो अपने साथ ज़रूर अपना लेके जाइए अपने रूम के लिए। नहीं तो अगर गर्मियां हैं तो दोहर वगैरह जो एसी अगर लगा हुआ है तो एसी दोहर या नॉर्मल जो सिंगल शीट्स आती हैं हमारी ओढ़ने वाली, क्योंकि बिछाने का तो हमने काम कर लिया लेकिन हम रात को सोएंगे, मौसम खराब होता है, एसी चलता है, तो उस समय में दोहर की या एसी नहीं है रूम में तो हमें सिंगल जो शीट्स होती हैं कॉटन की उनकी भी ज़रूरत होती है। तो बेडशीट के साथ साथ आपको अपने ओढ़ने वाले कपड़ों का भी ध्यान रखना है कि रात को आपको सोते वक्त किस चीज का मौसम है उसके अकॉर्डिंग आपको वो चीज जरूर अपने PERSONAL सामान में कैरी करनी चाहिए। तो ये बहुत ही ज्यादा जरूरी है। हाउस कोट, हाउस कोट क्या होता है, बहुत ही जरूरी होता है। House coat just like gown होता है लेकिन ओपन होता है वो। वो क्या, जैसे मान लीजिए आप रूम से रूम में आए, मतलब मान लीजिए आपका जो वॉशरूम है वो अटैच नहीं है, वो बाहर है। अब बाहर से वॉशरूम से साड़ी अगर आप पहन रहे हैं तो साड़ी लपेट के आना तो पॉसिबल नहीं है, तो पेटीकोट ब्लाउज में भी आप बाहर नहीं आ सकते, तो बड़ा अनकंफर्टेबल लगेगा। तो हाउस कोट इतनी अच्छी चीज होती है, आप ऊपर से हाउस कोट पहन लीजिए और जल्दी से अपने बाथरूम से निकल के अपने कमरे में आप जा सकते हो, आपको और भी फील नहीं होगा। और दूसरी बात यह है कि आप अगर अपना रूम लॉक करके रेडी नहीं हो सकते, आपको थोड़ा सा रूम खोल के रखना, आपको लगता है अचानक कोई आ जाएगा, तो उस समय भी क्या अगर हम मेकअप वगैरह कर रहे हैं या हम रेडी हो रहे हैं तो अगर हम हाउस कोट हमने ब्लाउज पेटीकोट वगैरह के ऊपर वियर करा हुआ है तो बिल्कुल भी लुक ऑकवर्ड नहीं आती और हमें कंफर्टेबल फील करते हैं कि हाँ अचानक अगर एकदम से कोई रूम में आ भी जाएगा तो हमें एकदम बद्धा नहीं लगेगा। तो हाउस कोट आपकी कलेक्शन में जरूर जरूर होना चाहिए। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, इसे बिल्कुल भूलिएगा। सैनिटरी पैड्स, ब्लैक पॉलिथीन छोटी वाली और न्यूज़पेपर। आप समझ ही गए होंगे मैं ये तीनों चीजें किस पर्पज से कह रही हूँ, because ये चीजें तो हमारे साथ होनी ही होनी होती है और मंथली हमें इस चीज़ों सफर करना ही होता है। और मैं ज़रा डिटेल में नहीं जा रही हूँ, ये चीज़ें हमें चाहिए ही चाहिए होती हैं। तो कई बार क्या होता है हम सब कुछ अच्छे से कर लेते हैं लेकिन जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है उसे हम स्किप कर देते हैं। तो ये तीनों चीज़ें हमारे PERSONAL सामान में होनी चाहिए और बहुत अच्छे से रखी होनी चाहिए, बैग या अटैची में सबसे नीचे, और प्रॉपरली उसको PACK करके कि एकदम से अगर सारा सामान आपको किसी के सामने खोलना पड़ता है तो ऑकवर्ड फील ना हो, आपकी PERSONAL चीज PERSONAL ही रहे। और साथ में छोटी ब्लैक पॉलिथीन में किसलिए बोल रही हूँ आप समझ गए होंगे कि अगर आपको यूज़ करने के बाद उसे थ्रो आउट करने का प्रॉपर सिस्टम नहीं मिलता है या टाइम लगता है या किसी से पूछना भी पड़ता है तो वो ब्लैक पॉलिथीन में होगा तो किसी को पता नहीं चलेगा और आपको भी कंफर्टेबल अनकंफर्टेबल फील नहीं होगा, ना ही आपको ऑकवर्ड लगेगा कि आप सबके सामने और इस तरह से मतलब समझ रहे होंगे आप मैं जो कहना चाह रही हूँ। तो न्यूज़पेपर ब्लैक पॉलिथीन जो छोटे साइज़ की आती है वो और सैनिटरी पैड का एक पैकेट जो आप यूज़ करते हो, जो आपको सूट करता हो, वो ज़रूरी ज़रूरी आपके PERSONAL सामान में होना चाहिए। सारा सामान एक तरफ है और ये जो तीन चीज़ें मैंने बताई हैं, ये आपको ये है एक तरफ। तो दोस्तों मेरे हिसाब से बाकी सब तो सब PACK कर ही लेते हैं, मुझे लगता है ये छोटी चीज़ें जो मैंने आपको आज बताई वो अक्सर हम भूल जाते हैं या इग्नोर कर देते हैं। तो यही मेरा इस वीडियो को बनाने का एम था कि आप इन चीज़ों का ध्यान रखें। अगर आप इन चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो I hope कोई चीज़ ऐसी नहीं होगी कि आपको दिक्कत होगी या आपको नए घर जाते किसी से मांगना पड़ेगा या नर्वसनेस आएगी कि कुछ रह तो नहीं गया, कुछ रह तो नहीं गया, कुछ मिसिंग तो नहीं है, मुझे किसी से कुछ जाते मांगना तो नहीं पड़ेगा। PERSONAL सामान में, मैं PERSONAL सामान की बात कर रही हूँ, उसमें मैं सारे कॉमन सामान की बात नहीं कर रही हूँ। तो दोस्तों यही थी आज की एक छोटी सी वीडियो। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट्स करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जो छोटू सा बेल आइकन होता है उसे भी हिट कर लीजिएगा ताकि अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइमली आपको मिलती रहे। सो दोस्तों फिर मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।